नमस्कार, टर्निंग पॉइंट में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ साइमा। भयंकर बेइज्जती के बाद कैसा महसूस होता है ये इस वक्त कांग्रेस से बेहतर कोई नहीं समझ सकता है, क्योंकि कर्नाटक कांग्रेस ने जो मंदिरों पर जजिया लगाने का फैसला लिया था उसमें वो औंधे मुंह गिर गई है और ऐसी भयंकर फजीहत हो रही है कि अब कांग्रेस कहीं पर भी मुंह दिखाने के लायक नहीं बची है। लेकिन सोचने वाली बात है कि आखिर कांग्रेस ऐसे फैसले लेती ही क्यों है जिसकी वजह से उसे बेइज्जती का सामना करना पड़े। तो चलिए आपको भी बताते हैं कि कैसे कांग्रेस चारों खाने चित हो गई है। कर्नाटक में बैकफुट पर कांग्रेस, मंदिरों से टैक्स नहीं वसूल पाएगी कांग्रेस। कांग्रेस के मंसूबों को लगा तगड़ा झटका, बिल विधान परिषद में नहीं हुआ पास। कर्नाटक की कांग्रेस सरकार के मंदिरों की कमाई पर अधिक टैक्स वसूलने के मंसूबों पर पानी फिर गया है और इस संबंध में लाया गया विधेयक भी कर्नाटक के विधान परिषद में पारित नहीं हो पाया। भाजपा और JDS के गठबंधन ने इस विधेयक को संयुक्त रूप से विधान परिषद में गिरा दिया है और कांग्रेस को तगड़ा झटका दे दिया। 75 सदस्यों वाली कर्नाटक विधान परिषद में मंदिरों की कमाई पर टैक्स लगाने वाले इस विधेयक को ध्वनि मत से खारिज कर दिया गया। कर्नाटक विधान परिषद में कांग्रेस सरकार अल्पमत में है। कर्नाटक के इस उच्च सदन में भाजपा के पास 35 और JDS के पास 8 सदस्य हैं और एक सदस्य निर्दलीय भी है, जबकि कांग्रेस के पास यहां पर सिर्फ और सिर्फ 30 ही सदस्य हैं। एक पद अभी भी खाली है। ऐसे में कांग्रेस सरकार का कर्नाटक हिंदू धार्मिक संस्थान और धर्मार्थ बंदोबस्ती विधेयक 2024 विधान परिषद में पारित नहीं हो सका। कर्नाटक की कांग्रेस सरकार इस विधेयक के जरिए वार्षिक 1 करोड़ से ज्यादा दान पाने वाले मंदिरों से उनकी कमाई का 10%, जबकि 10 लाख से 1 करोड़ तक दान पाने वाले मंदिरों से 5% टैक्स वसूलना चाहती थी। इससे पहले ये विधेयक कर्नाटक विधानसभा में लाया गया था। सत्ता में होने के चलते विधानसभा में कांग्रेस सरकार को बहुमत है और इसलिए यहां पर यह विधेयक बिना किसी समस्या के पारित भी हो गया था। 224 सदस्यों वाले इस विधानसभा में से 135 कांग्रेस विधायकों का समर्थन हासिल हुआ था और इसके बाद इसे विधान परिषद के सामने रखा गया, जहां पर यह पारित नहीं हो पाया। मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया है कि विधान परिषद में इस विधेयक के समर्थन में सत्ता पक्ष के 7 सदस्यों ने हां कहा, जबकि 18 विपक्षी सदस्यों ने ही ना कह दिया।
इसके बाद भाजपा विधान परिषद सदस्यों ने सदन में जय श्री राम के नारे भी लगाए। हालांकि इस विधेयक को सरकार दोबारा इस सदन में पेश कर सकती है, लेकिन इसकी संभावना कम मानी जा रही है। ये भी कयास लगाए जा रहे हैं कि इसे अब लोकसभा चुनावों के बाद ही लाया जाएगा। मंदिरों की कमाई से संबंधित इस विधेयक का राज्य की विपक्षी पार्टी भाजपा और JDS लगातार विरोध कर रहे थे। उन्होंने सरकार पर हिंदू विरोधी होने का आरोप भी लगाया था। कर्नाटक भाजपा के अध्यक्ष बी वाई विजयेंद्र ने इस मामले में कहा था कि सरकार हिंदू मंदिरों के दान से अपना खजाना भरना चाहती है। कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के बड़े नेता बी एस येदियुरप्पा ने इस विधेयक को लेकर कहा था कि आखिर हिंदू मंदिर ही टैक्स के दायरे में क्यों लाए जा रहे हैं और बाकी मजहबों के पाक स्थलों को इस दायरे में क्यों नहीं लाया जा रहा। कांग्रेस पार्टी कितनी हिंदू विरोधी है, इसे देश ने कांग्रेस के 60 साल से ज्यादा के शासनकाल में झेला है। आज जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के विरासत स्थलों को नई ऊंचाई दे रहे हैं, ऐसे वक्त में भी कांग्रेस के हिंदू विरोधी काम आए दिन देखने को मिल ही जाते हैं। अब कर्नाटक में कांग्रेस सरकार ने जो हिंदू विरोधी काम किया था उसमें तो औंधे मुंह गिर गई है। कर्नाटक सरकार ने 21 फरवरी को विधानसभा में हिंदू धार्मिक संस्थान और धर्मार्थ बंदोबस्ती विधेयक पारित किया। इसके मुताबिक जिन मंदिरों का राजस्व 1 करोड़ रुपए से ज्यादा है, सरकार उनकी आय का 10% टैक्स लेगी और मंदिर ट्रस्ट में गैर हिंदू भी शामिल हो सकेंगे। यानी जिस तरह मुगल काल में मुगल आक्रमणकारी हिंदुओं से जजिया वसूलते थे, कांग्रेस भी उसी तरह हिंदुओं से जजिया टैक्स वसूलने का प्लान कर रही थी। ऐसे में हिंदुओं को जागरूक होने की जरूरत है और कांग्रेस को भारतीय राजनीति से हमेशा के अलविदा कहने की जरूरत है, इस तरह की मांग भी होने लग गई। कर्नाटक की Siddharmaiah सरकार कितनी हिंदू विरोधी है उसका अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि 16 फरवरी 2024 को राज्य का बजट पेश किया गया। वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए राजस्व घाटे का बजट पेश करने के बावजूद सीएम Siddharmaiah ने खुलकर अल्पसंख्यकों के धार्मिक कामों के लिए पैसा लुटा दिया। 3.71 लाख करोड़ रुपए के इस बजट में वक्फ संपत्तियों के लिए 100 करोड़ रुपए और भव्य हज हाउस के लिए 10 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया और इसी तरह ईसाई समुदाय के लिए 200 करोड़ रुपए का भी प्रावधान किया गया। यानी कांग्रेस सरकार ने अपने बजट में मुस्लिम और ईसाई समुदाय के लिए 330 करोड़ रुपए का प्रावधान किया, जबकि कर्नाटक के करीब 400 मंदिरों से हिंदू भक्तों की तरफ से दिए जाने वाला सालाना औसतन दान 450 करोड़ रुपए सरकार के खजाने में जाता है। यानी हिंदुओं के 450 करोड़ में से 330 करोड़ रुपए मुस्लिम और ईसाई समुदाय को दे दिए गए। कर्नाटक भाजपा अध्यक्ष विजयेंद्र येदियुरप्पा ने कहा कि ये सरकार मंदिरों की 1 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई पर 10% टैक्स लगाएगी और ये कुछ नहीं गरीबी है। श्रद्धालुओं द्वारा दिए जाने वाला चंदा मंदिरों के पुनर्निर्माण और श्रद्धालुओं के लिए सुविधाएं बढ़ाने और समाज कल्याण में इस्तेमाल होना चाहिए, लेकिन अगर ये किसी अन्य उद्देश्य से आवंटित किया जाता है तो ये लोगों की आस्था के साथ धोखा होगा।
येदियुरप्पा ने इस बात पर भी हैरानी जताई कि सरकार सिर्फ हिंदू मंदिरों को ही क्यों निशाना बना रही है। विधेयक के मुताबिक जिन मंदिरों का राजस्व एक करोड़ रुपए से ज्यादा है उन पर दस प्रतिशत टैक्स लगना था। वहीं जिन मंदिरों का राजस्व दस लाख रुपए से लेकर एक करोड़ रुपए तक है उन पर पांच प्रतिशत टैक्स लगाया जाना था। एक तरफ जहां भाजपा की सरकार मंदिरों का कायाकल्प करने का काम लगातार कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस की कर्नाटक सरकार मंदिरों पर टैक्स लगाने का धर्म विरोधी निर्णय भी ले रही है। टीपू सुल्तान के नक्शे कदम पर कर्नाटक में कांग्रेस सरकार जजिया टैक्स लगा रही है और हिंदू मंदिरों का अध्यक्ष मुस्लिम और ईसाई बनाने का षड्यंत्र भी रच रही है। दिलचस्प बात यह है कि कर्नाटक सरकार ने केवल मंदिरों पर ही ये नियम लागू किया है, चर्च और मस्जिदों पर नहीं। इससे इनकी मंशा समझी जा सकती है। अखिल भारतीय संत समिति ने कर्नाटक सरकार द्वारा मंदिरों पर कर लगाए जाने को कांग्रेस का जजिया कर करार दिया है और इसकी कड़ी निंदा करते हुए कहा है कि यह संविधान का उल्लंघन और हिंदुओं के धर्म स्वतंत्रता के अधिकार का हनन है। समिति के राष्ट्रीय महामंत्री स्वामी जितेंद्रानंद सरस्वती महाराज ने कहा कि कर्नाटक सरकार ने मंदिरों के ऊपर एक करोड़ से कम की राशि की आय पर पांच प्रतिशत और एक करोड़ से ऊपर की राशि पर दस प्रतिशत कर लगाए जाने का विधेयक विधानसभा में पारित कर दिया गया। उन्होंने इसे जजिया का करार देते हुए कहा कि यह देश का पहला मामला है जहां धर्म के आधार पर टैक्स लगाने की शुरुआत की गई है। स्वामी जितेंद्रानंद सरस्वती ने कहा कि कांग्रेस पार्टी हिंदुओं के साथ गद्दारी पर उतर आई है। कांग्रेस नेता Rahul Gandhi पूरे देश में मोहब्बत की दुकान खोलते हुए घूम रहे हैं, लेकिन कर्नाटक में उनकी पार्टी हिंदुओं के खिलाफ विधेयक पारित कर रही है। कर्नाटक की कांग्रेस सरकार को हिंदी से नफरत है, लेकिन उर्दू से बहुत प्यार है। कर्नाटक सरकार ने ऑर्डर निकाला था कि सभी बोर्ड कन्नड़ में होंगे और इंग्लिश की भी इजाजत दी गई थी, लेकिन शर्त यह भी थी कि इंग्लिश के साथ कन्नड़ भी होगा। लेकिन भटकल नगर पालिका का बोर्ड उर्दू में लिखवा दिया गया था क्योंकि भटकल मुस्लिम बहुल एरिया था। फिर लोगों ने कर्नाटक सरकार के ही आदेश को मुद्दा बनाकर आंदोलन किया। तब जाकर कर्नाटक सरकार ने बड़े दुखी मन से भटकल नगर पालिका में लगे उर्दू बोर्ड को हटाया था। कर्नाटक में कांग्रेस की सरकार में मुस्लिम जिहादी किस तरह का आतंक मचा रहे हैं उसे इस बात से भी समझा जा सकता है कि अड़सठ स्कूल के बच्चों को इस्लाम कबूल करने के लिए धमकाया गया। इस्लाम नहीं कबूल करने पर स्कूल को बम से उड़ाने की धमकी दी गई। बेंगलुरु में एक दिसंबर 2023 को अड़सठ निजी विद्यालयों को एक ईमेल मिला जिसमें उनके परिसर में बम होने का भी दावा किया गया। ईमेल मिलने के बाद स्कूल के कर्मचारी और छात्रों के अभिभावक घबरा गए और इसके बाद छात्रों और कर्मचारियों को स्कूल परिसर से तुरंत ही बाहर निकाल दिया गया। अगर मस्जिदों की व्यवस्था मुसलमानों के हाथ में है और चर्च की व्यवस्था ईसाई समाज के हाथ में है, तो मठों और मंदिरों की व्यवस्था हिंदू समाज के हाथ में क्यों नहीं है? उन पर सरकारी नियंत्रण आखिर क्यों होना चाहिए? जाने माने कानूनविदों का यह भी मानना है कि मंदिरों को सरकारी नियंत्रण से मुक्त होना चाहिए और इनका प्रबंधन धर्माचार्यों की अनुमति से तय व्यवस्था से हो। सरकार मंदिरों के प्रशासन को नियमित कर सकती है, लेकिन उसे मंदिरों पर कब्जा कर लेने का कोई हक नहीं है।
देश के पूर्व न्यायाधीशों और अधिवक्ताओं ने मंदिरों पर सरकारी नियंत्रण को अवैध करार दिया। सरकारी नियंत्रण इसलिए भी ठीक नहीं है क्योंकि सरकार में प्रशासन से लेकर राजनेता तक सभी लोग बदलते रहते हैं। कई बार गैर हिंदू या नास्तिक भी प्रभावी पद पर आ सकते हैं। ऐसे में मंदिरों का संचालन बुरी तरह से प्रभावित हो सकता है। मंदिर में आने वाले चढ़ावे और संपत्तियों का दुरुपयोग हो रहा है और मंदिर से इतर गतिविधियों में इस्तेमाल भी। धर्माचार्यों की अनुमति से सरकार मंदिरों के प्रशासन को नियमित करने की स्वतंत्र व्यवस्था विकसित करे। और एक तरफ कांग्रेस की सरकार मंदिरों पर टैक्स लगा रही है, तो वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में केंद्र सरकार खोई हुई सांस्कृतिक विरासत को फिर से हासिल करने और उनके संरक्षण की दिशा में उल्लेखनीय काम भी कर रही है। मजबूत भारत के संकल्प को साकार करने के लिए पीएम मोदी चौतरफा विकास पर ध्यान भी दे रहे हैं। देश की आर्थिक प्रगति के लिए पर्यटन के महत्व को समझते हुए वो धार्मिक और ऐतिहासिक स्थलों के साथ ही विरासत स्थलों के विकास पर खासा जोर दे रहे हैं। धार्मिक स्थलों के विकास से आई तरक्की काशी विश्वनाथ कॉरिडोर से भी समझी जा सकती है, जहां अब तक 12 करोड़ लोग पहुंच चुके हैं। यानी कुल मिलाकर कांग्रेस का जो हिंदू विरोधी चेहरा है वो एक बार फिर से सामने आया, लेकिन इस बार हिंदुओं ने उन्हें करारा जवाब जरूर दिया है। आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताइए। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए capital TV के साथ। नमस्कार।